हेलो दोस्तों सागत है आपका हमारे यट्यूब चैनल पर तो गाइस आज की सोड़ों में हम आपको बताने वाले हैं कि ओपो मोबाइल के कीबोर्ड में अगर इमोजी वाला ओप्सन सो नहीं हो रहा है तो कैसे आप उसे चालू कर सकते हैं फिर इस प्रॉलम को सोल कर सकते हैं इस वीड़ों में हम आपको बताने वाले हैं तो वीडियो को लाज तक देखते रहे हैं वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्क्राइब कर लेना तो काई सबसे पहले करना क्या है आपको मोबाइल के सेटिंग में जाना है सेटिंग में जाने के आप उसे क्लिक कर देना चेक करके अगर आपके फोन में सर्च बार नहीं है तो फिर आपको आना है नीचे और यहाँ पर एक सेटिंग मिलेगी Additional Settings आपको Additional Settings पर क्लिक करना है फिर यहाँ पर आने के बाद Keyboard and Input Method पर क्लिक करना है फिर यहाँ पर आपको Keyboard मिल जाएगा या फिर Emoji वाला Option मिलेगा तो अगर Emoji वाला Option मिले तो वहीं से चालू कर देना है अगर वाला Option नहीं है तो Keyboard का Option है तो Keyboard पर क्लिक करना है तो यहाँ पर Preference ن anlam की सेटिंग मिल जाएगी अगर यह सेटिंग बाहर हो तो यहां पर मैंने आपको बताया था इधर तो आपको इधरी क्लिक कर देना है तो हम क्लिक करते हैं यहां पर अंदर है तो प्रेफेरेंस पर क्लिक करते हैं फिर यहीं पर देखिए इमोजी वाला ओप्षन है तो इमोजी स्विच की आपको इसे यहां से चालू कर देना है आपको कीबोर को कहीं पर भी open कर लेना है और कुछ भी type नहीं करना है अगर type नहीं किये रहेंगे तो T के उपर setting का एक option मिलेगा आपको इस setting वाले option पर किलिक करना है फिर आप डिरेक्ट यहां पर आजाएंगे आपको preference पर किलिक करना है और यहां पर यह वाला option अगर बंद कर रहेगा तो इस पर कर रहेगा तो यहांसी से चालू कर देना है तब भी यह option यहां पर आ जाएगा तो गाइस इस तरीके से आप emoji वाले option को चालू कर सकते हैं तो आज कोड़ियों बस इतना ही वडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना एक प्यारा सा कमेंट भी कर देना थैंक यू